Hello student, welcome to my YouTube channel. आज जो वीडियो में हम बात करेंगे इसमें मैं फ्रेंड्स एक कंपनी है Hindustan Zinc Limited, जो कि वेदांता ग्रुप की कंपनी है। आई डोंट नो आप लोगों ने इसके बारे में कभी सुना है या नहीं सुना, लेकिन ये जो कंपनी है इसमें एक जॉब नोटिफिकेशन आया है और वो जॉब जॉब नोटिफिकेशन जो है वो है Bsc और बीकॉम के स्टूडेंट के लिए। तो जैसे ही मुझे इसके बारे में पता लगा तो मैंने सोचा क्यों ना इसे आप सभी के साथ जो है वो शेयर किया जाए, जिससे कुछ जो स्टूडेंट जो होंगे जो कि उस जॉब के लिए एलिजिबल होंगे कहीं ना कहीं उन्हें बेनिफिट होगा, और अगर उनमें से किसी को ये जॉब लग गई तो जो है वो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। तो इसीलिए मैं जो है ये जॉब नोटिफिकेशन आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ये मैं तब से देख रहा हूँ जब मैं खुद Bsc में था। मेरे कई सारे जो फ्रेंड्स थे उन्होंने भी Bsc के बाद इस जॉब में जो है वो एंट्री ली थी। तो अभी तक ये चल ही रहा है सिलसिला। ये सिलसिला मैंने जो है वो 2009 में, 2011 में देखा था और उसके बाद भी कंटिन्यूस जॉब आती रहती थी। आज जैसे ही मुझे इसके बारे में पता लगा तो मैं मैंने सोचा क्यों ना आप सभी के साथ शेयर किया जाए। तो सबसे पहले मैं वो जो नोटिफिकेशन आया है उसी का मैं आपको जो है वो बता रहा हूं। तो इसमें लिखा है कि Hindustan Zinc Limited is a subsidiary of Vedanta Limited and it is a world leader. It is India's largest and the world's second largest zinc lead miner with its facility located mostly in the state of Rajasthan and Uttarakhand. Okay. We are an equal opportunity employer for men, women and other. Hindustan Zinc Limited is looking for eligible first class Bsc and BCom graduates for fulfilling the following requirement. तो यहाँ से ये समझ में आ गया कि Hindustan Zinc Limited जो है वो किस में काम करती है, वो काम करती है zinc lead जो है उनमें ये जो है वो कंपनी काम करती है और इंडिया की लार्जेस्ट और वर्ल्ड की सेकंड लार्जेस्ट कंपनी है इस डोमेन में। अब यहाँ पर जो अपॉर्चुनिटी है ये किसके लिए है, ये अपॉर्चुनिटी है फर्स्ट क्लास Bsc और फर्स्ट क्लास जो बीकॉम के स्टूडेंट हैं उनके लिए यहाँ पर ये वैकेंसी है। तो यहाँ तक जो है वो बात आई थिंक आपके क्लियर हो गई होगी। अब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करते हैं। 60% जो है वो यहाँ पर चाहिए थ्रू आउट, 60% थ्रू आउट चाहिए टेंथ में, ट्वेल्थ में, ग्रेजुएशन में, without any backlog. Okay, not more than one year of gap either between twelfth and graduation और between graduation and post graduation. तो यहाँ पर ये चीज क्लियर हो गई कि 60% थ्रू आउट होना चाहिए टेंथ में, ट्वेल्थ में और ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन अगर आपने कर रखी है तो, और एक साल से ज्यादा का गैप नहीं होना चाहिए आपके ट्वेल्थ में और ग्रेजुएशन के बीच में और ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन के बीच में वन ईयर से ज्यादा का गैप नहीं होना चाहिए।
Bsc with chemistry as one of the subject, तो जो Bsc वाली जो पोस्ट है उसमें केमिस्ट्री आपका एक सब्जेक्ट होना जरूरी है। जैसे किसी ने Bsc किया है बॉटनी केमिस्ट्री जूलॉजी में तो वो एलिजिबल है, किसी ने Bsc किया है फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स में तो वो भी एलिजिबल है। Chemistry as a one of the subject यहाँ पर आपका होना चाहिए। और बीकॉम के लिए जो है वो बीकॉम होनी चाहिए completed in three years without any break और रेगुलर फुल टाइम ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए, यानी कि डिस्टेंस लर्निंग से नहीं होनी चाहिए। और एक जो मेजर यहाँ पर बात कही है 2018-19 या फिर 2020 का पास आउट जो है वो स्टूडेंट होना चाहिए। तो एलिजिबिलिटी में जो मेन बातें यहाँ पर निकल कर आ रही है कि 60% थ्रू आउट होना चाहिए टेंथ ट्वेल्थ Bsc या बीकॉम में और फिर पोस्ट ग्रेजुएशन में भी, और एक साल से ज़्यादा का यहाँ पर आपके गैप नहीं होना चाहिए ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन के बीच में और ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन के बीच में एक साल से ज़्यादा का गैप नहीं होना चाहिए। और बीकॉम अगर आपने की है तो आपकी जो है वो रेगुलर डिग्री होनी चाहिए और फुल टाइम जो है वो डिग्री होनी चाहिए विदाउट एनी बैकलॉग। और अगर Bsc है तो chemistry as a one of the subject होना चाहिए, आप 2018, 2019, 2020 के पास आउट होने चाहिए। एज रिलेटेड यहाँ पर एक बात कही गई है कि not born before second April 1997, तो जो है 2 अप्रैल 1997 के पहले का बॉर्न आपका नहीं होना चाहिए। वेट जो है वो more than 50 KG for male and 45 KG for female. Height का क्राइटेरिया है मोर देन 150 सेंटीमीटर, तो ये जो है वो हाइट का क्राइटेरिया है। अब बात आ जाती है सबसे इंपॉर्टेंट बात की जो स्टूडेंट यहाँ पर एलिजिबल हैं तो एप्लीकेशन प्रोसेस जो है वो क्या है। Interested and eligible candidate are advise to log on to the website. यहाँ पर एक वेबसाइट जो है उसके बारे में दिया गया है जो मैं आपको जो है वो डिस्क्रिप्शन में भी बता दूंगा। इसके अलावा यहाँ पर मैं ये जो जॉब नोटिफिकेशन है वो भी आपके साथ शेयर कर दूंगा। तो यहाँ पर एक वेबसाइट जो है वो दी गई है। The link will be active from 28 March to 5 April 2021 for registration. तो दोस्तों ये जो एडवर्टाइजमेंट है ये मैंने जो है वो राजस्थान पत्रिका एक न्यूज़पेपर आता है उसमें देखा है। आप भी जो है वो इसको वेरीफाई कर सकते हैं और पूरा यहाँ पर आप भी जो आपका न्यूज़पेपर अगर आपके पास राजस्थान पत्रिका है और I am sure ये दैनिक भास्कर जो न्यूज़ है उसमें भी आया होगा, तो आप भी जो है वो जॉब नोटिफिकेशन जो है वो देख सकते हैं। वहां पर ये पूरा जो है वो लिखा है कि लिंक जो एक्टिव होगा वो 28 मार्च से 5 अप्रैल 2021 जो है वहां तक रजिस्ट्रेशन हो सकते हैं। Eligible applicant will be intimated over registered email ID या फिर एसएमएस के थ्रू उनको जो है वो इंटीमेट किया जाएगा। कंप्यूटर बेस्ड जो है वो असेसमेंट टेस्ट होगा जो कि 90 मिनट्स का होगा और ये जो 90 मिनट का टेस्ट होगा ये क्या क्या इसमें आएगा, तो ये comprises of aptitude, analytical skills, इसके अलावा इंग्लिश और इसके अलावा आपका जनरल नॉलेज। तो यहाँ पर देखिए इन्होंने क्या किया है कि जो आपके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मांगा है वहां से आपका वो टेक्निकल नॉलेज चेक कर रहे हैं, और इस जो 90 मिनट का असेसमेंट टेस्ट होगा यहाँ से आपका जीके, यहाँ से आपकी इंग्लिश, यहाँ से आपका जो जनरल एप्टीट्यूड है वो यहाँ पर टेस्ट किया जाएगा। Successful candidate in computer based assessment will be called to appear in personal interview. अगर आप जो है वो उनका एग्जाम क्लियर कर लेते हैं तो आपको फिर इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा और मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा। तो candidate can be disqualified at any stage of the selection process and the right for final selection of a candidate shall be with HZL। तो ये तो हर कंपनी जो है वो यही बात बोलती है कि जो पूरा राइट रहता है वो कंपनी के पास ही रहता है। And there will be no reimbursement for the expenses incurred by the candidate to attend the selection process. तो अगर आप जो है वो रिटन टेस्ट क्लियर करके इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो उसका आपको कोई भी एक्सपेंसेस रिम्बर्स नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पर बात हो जाती है इस पूरे जॉब नोटिफिकेशन की। Bsc और बीकॉम जो ग्रेजुएट है उनके लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी यहाँ पर जो Hindustan Zinc Limited जो कि वेदांता ग्रुप की कंपनी है उसके लिए जो है वो अपॉर्चुनिटी आई है। काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। आप भी अगर एलिजिबल हैं इस पोस्ट के लिए तो आपको जरूर से यहाँ पर अप्लाई करना चाहिए। और यहाँ पर आपको जो है वो अप्लाई करने के बाद आपका जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है उसके लिए आपको अच्छे से प्रिपेयर होना चाहिए और जरूर से यहाँ पर इस जॉब नोटिफिकेशन में आपको अप्लाई करना चाहिए। अगर आप 2018, 2019 या 2020 के पास आउट हैं और सभी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पर फुलफिल होते हैं। मैं फिर से यहाँ पर बता दूं दोस्तों कि ये जो वैकेंसी है ये राजस्थान पत्रिका आज यानी कि जो दिनांक है 28 मार्च 2021 वहां पर ये पब्लिश हुआ है। आप किसी भी जो लीडिंग न्यूज़पेपर है उसमें देख सकते हैं और यहाँ पर जो आप अप्लाई करके इस जॉब के लिए आप जो है वो तैयारी शुरू कर सकते हैं। Bsc और बीकॉम ग्रेजुएट के लिए काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी यहाँ पर Hindustan Zinc Limited Vedanta group लेकर आया है। तो I am sure जो भी कैंडिडेट एलिजिबल होंगे और चाहते हैं कि जॉब करना तो उनके लिए काफ़ी अच्छा ये जो प्लेटफॉर्म है वो रहेगा। Thank you for watching this video. And आप अगर यहाँ पर एलिजिबल नहीं भी होते हैं तो इसे अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा ताकि किसी न किसी का तो भला जरूर हो। Thank you for watching this video.